हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। और अभी समय हो रहा है दस बज रहा है सवेरे का। मैं मम्मी के घर कुछ काम से आई थी फ्रेंड तो मम्मी बोली कि चल ऊपर छत से सब्ज़ी तोड़ के आते हैं। तो मैंने देखा इतनी सारी sabjiyan उगी हुई थी, बरबट्टी, बैगन मतलब तरह तरह की sabjiyan उगी हुई थी। तो मैं तो मैं देख के चौंक गई फ्रेंड्स और मैं बरबट्टी तोड़ने लगी। ये बरबट्टी बहुत ही ज़्यादा tasty लग रही थी, मम्मी बता रही थी। मैंने तो नहीं बनाया था, बट मम्मी के लिए मैं तोड़ी। तो मैं सोची कि छोटा सा वीडियो भी मैं बना लेती हूँ और आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। देखिए मैं बरबट्टी तोड़ रही हूँ। मम्मी बोली कि थोड़ा सा बैगन भी तोड़ लो, तो मैं बैगन भी तोड़ी। जब अपने हाथ से sabjiyan तोड़ के बनाओ तो sabjiyan वैसे भी बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है। देखिए हमारी बैगन कितनी अच्छी लग रही है। और यहाँ पे ना फ्रेंड्स, मेरे पापा ना गंवार फली की भी sabjiyan उगाए हैं, बट अभी उसका सीज़न नहीं है तो वो फला नहीं है। दो चार मिर्ची भी तोड़ लेते हैं हम। और देखिए ये वाइट बैगन होता है ना, वो छोटे छोटे वाइट बैगन वो है। कांदा भाजी है, करी पत्ता है, कोचई पत्ता है ये। और ये जो पीछे में पेड़ है ना फ्रेंड्स, ये अमरूद का पेड़ है जिसे हम बिही भी कहते हैं। अभी बिही फला नहीं है, मैं इसका भी वीडियो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। हमारे यहाँ की बिही बहुत ही ज़्यादा मीठी रहती है, एकदम tasty बिही है और बहुत ही ज़्यादा फलती है। मैं sabjiyan तोड़ चुकी हूँ और बरबट्टी, बैगन और थोड़ी सी हरी मिर्ची तोड़ी हूँ। और इसके बाद कुछ देर के बाद मैं घर जाऊँगी, घर जाके नहा धोकर खाना बनाऊँगी। आज मैं बनाऊँगी aloo Karela ki sabji, जो Karela और aloo को मैं मसाला भर के बनाऊँगी और silbatte पर tamatar ki Chatni पीसूँगी। तो मैं यहाँ पर नहा धोकर किचन में आ गई हूँ और सबसे पहले मैं दाल चढ़ा दूँगी। Lunch में आज मैं दाल चावल और aloo Karela ki sabji बनाऊँगी। तो मैं दाल को पहले धो के नमक और हल्दी डालकर इसे चढ़ा देंगे ताकि दाल जल्दी से पक जाए।
यहाँ पर मैंने आधा किलो के लगभग करेला लिया है। ये मीडियम साइज़ की करेला है। और सबसे पहले मैं चावल को धोकर चढ़ा देती हूँ ताकि दाल, चावल और सब्ज़ी तीनों एक साथ बने, क्योंकि समय का थोड़ा सा अभाव था हमें, इसलिए हमें थोड़ा बाहर भी जाना था। तो मैं जल्दी जल्दी करेला को छील लेती हूँ। करेला को छीलने के बाद इसे दो से तीन पानी वॉश कर लेंगे। और फ्रेंड्स, यदि आपको करेला ना थोड़ी कड़वी लगती है तो इस तरीके से आप बनाएँगे तो कभी भी आपको करेला कड़वी नहीं लगेगी। और हल्का सा एक बॉयल आने तक हम इसे उबाल लेंगे नमक डाल के। जब तक हमारा करेला एक बॉयल उबल रहा है तब तक हम मसालों की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर लहसुन लिया है जिसे मैं छील रही हूँ। और आज मसालों को मैं silbatte में पीसूँगी फ्रेंड्स, क्योंकि silbatte में ही मैं मसालों को पीस कर भरवा बैगन, bharva Karela या भर, भरवा जो भी सब्ज़ी होती है ना, मैं मसालों को silbatte में ही पीस कर बनाती हूँ। इस तरीके से मैंने लहसुन, धनिया और थोड़ा सा जीरा लिया है। करेला उबल जाए तो हम उसे बीच से चीरा लगा देंगे। और देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा सिलबट्टा है और ये मेरे शादी का सिलबट्टा है। तो क्या है, शादी होती है ना तो इसी में पैर रख के कुछ रस्म किया जाता है, तो ये वही सिलबट्टा है। silbatte में पीसा हुआ मसालों का तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और मैं यहाँ पर silbatte में मसाले पीस लेती हूँ। तब तक हमारा चावल और दाल भी पक रहा है। हमारे मसाले पीस कर रेडी हो गए हैं और अब हम इसमें मिला देंगे नमक स्वाद के अनुसार और मिर्ची पाउडर, बस यही मिलाएँगे। आप मिर्ची भी अपने हिसाब से मिलाइएगा, यदि ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा, कम खाते होंगे तो कम मिला लीजिएगा। मैंने यहाँ पे मीडियम डाला है मिर्ची को, एक चम्मच के लगभग। गैस में चढ़ा देंगे कढ़ाई और कढ़ाई गर्म हो जाने के बाद तेल डाल देंगे। और तेल डालने के बाद हम इसमें करेला को डाल कर सेक लेंगे। ये कढ़ाई ख़राब नहीं है फ्रेंड्स, सवेरे मैं इसमें पास्ता बनाई थी तो पास्ता चिपका नहीं था तो मैं पास्ता को दूसरे में ट्रांसफ़र कर लिया और फिर से मैं इसी में सब्ज़ी बना रही हूँ। और देखिए मैंने यहाँ पर दो आलू लिया है। इस तरीके से मैं आलू को कट कर रही हूँ, बीच से थोड़ा सा छोड़ के। इस तरीके से आप भी कट करिएगा। और ये सब्ज़ी ना फ्रेंड्स इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इस तरीके से मैं आलू में भी मसाले भरकर इसे तलूँगी। देखिए इस तरीके से आपको कट करना है और इसी मसाले को आलू में हमें ऐड कर देना है। हमें आलू में ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं है थोड़ा थोड़ा ही मसाला ऐड करना है हमें। तो इस तरीके से, अगर इस तरीके से आप ये सब्ज़ी बनाएँगे ना तो आपकी सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। जो करेला नहीं खाते हैं ना, वो भी करेला खाना शुरू कर देंगे, क्योंकि इस करेले में ज़रा सा भी कड़वाहट नहीं था, क्योंकि हम इस करेले को छील कर हम धो लिए थे। धोने के बाद अब हम इसे हम बॉयल कर लिए थे ना तो इसका सारा कर कड़वापन निकल गया था और खाने में ये करेला बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही थी। और फ्रेंड्स, यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही होंगी तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। यहाँ पर हमारी दाल भी रेडी हो चुकी है तो अब इसे हम तड़का लगाएँगे। तो देखिए फ्रेंड्स, करेला को हम उलट पलट करके सेक रहे हैं। और आपको एक टिप देना चाहती हूँ कि आप करेला कभी भी बनाएँ तो उसे बिना ढके ही बनाएँ, क्योंकि बिना ढके बनाने से करेला का जो कड़वापन है वो दूर होता है। इसलिए आप करेला को कभी भी बनाएँ तो बिना ढके ही बनाएँ। दाल को हम तड़का लगाने के लिए तेल डाल दिए हैं। तेल गर्म होने के बाद थोड़ी सी प्याज कट करके हम डाल दिए हैं। प्याज थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होगा, उसके बाद हम यहाँ पर जीरा ऐड कर देंगे थोड़ा सा। छत्तीसगढ़ में दाल में हींग डालकर फ्राई नहीं किया जाता है, सिर्फ दाल को प्लेन फ्राई किया जाता है और दाल में न ही टमाटर डालते हैं न ही हींग डालते हैं, सिर्फ या तो फिर लहसुन मिर्ची में फ्राई करते हैं या तो फिर जीरा में या तो फिर सिर्फ प्याज में फ्राई करते हैं। इस दाल को मैंने फ्राई किया है और अब मैं tamatar ki Chatni silbatte पर पीस लेती हूँ। सिलबट्टे पर जो मैं करेले के लिए मसाले PC थी वो थोड़े से इसमें रह गए थे, तो मैं यहीं पर एक कली लहसुन और एक हरी मिर्ची पीस लेती हूँ। और उस यदि आपके पास धनिया हो तो धनिया भी यहाँ पर इंक्लूड कर लीजिएगा, क्योंकि मेरे पास धनिया ख़त्म हो चुकी थी इसलिए मैंने नहीं डाला है। और दो टमाटर को मैं यहाँ पर पीस लेती हूँ।
और silbatte पर पीसा हुआ मसाला हो चाहे चटनी हो, मेहनत जिसमें लगता है वो तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती ही है। इसलिए मैंने यहाँ पर silbatte में जो चटनी पीसा था ना, वो बहुत ज़्यादा tasty लग रही थी। हमारी चटनी पिस गई है और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो मैंने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया था और पीसने के बाद मैं silbatte को अच्छे से वॉश कर लूँगी। Karela और aloo ki sabji भी बनकर रेडी हो चुकी है। Aloo aur Karela ki sabji बनने में लगभग 20 मिनट का समय लगा फ्रेंड्स हमें, क्योंकि Karela को जब सेकते हैं ना तो थोड़ा सा समय लगता है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लग रही थी। और चलिए फ्रेंड्स, आज की Thali भी रेडी कर लेते हैं। आज के lunch में है दाल, चावल, tamatar ki Chatni, aloo aur karele की bharva sabji और हमारे lunch रेडी। और अब मिलते हैं अगले वीडियो पर। Bye bye, take care, see you.